नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि वालों, आज हम आपके बारे में बहुत विस्तार से बताने वाले हैं। बुध की राशि मिथुन राशि और मिथुन राशि की खासियत क्या है। मिथुन वाले सब, वैसे तो हर बारहवां व्यक्ति मिथुन राशि का है, लेकिन हर व्यक्ति एक ही तरह का नहीं होता, बल्कि मिथुन राशि के भी तीन हिस्से होते हैं। मिथुन राशि तीन नक्षत्रों से मिलकर बना है और अलग-अलग मिथुन राशि के लोग कैसे होते हैं, इन्हें क्या करना चाहिए कि इनकी किस्मत इनका साथ दे, आज हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे। यानी बुध की राशि मिथुन राशि की विशेषताएं क्या है, खासियत क्या है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मिथुन राशि वायु तत्व की राशि है, द्विस्वभाव की राशि है और इनका नेचर दुविधा वाला हो, जिनके अंदर दो तरह के नेचर हो, वो उसे हम द्विस्वभाव कहते हैं। और ये द्विस्वभाव की राशि की खासियत, तो चलिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं सूर्य के मिथुन राशि वाले बहुत प्रिय होते हैं, या ऐसा कह सकते हैं कि सूर्य की सबसे प्रिय राशि मिथुन राशि है। सूर्य जब मिथुन राशि में होते हैं तब जीवन में बेहतरीन परिणाम देते हैं। और दुनिया के हर मिथुन वाले एक ही तरीके के नहीं होते। आज हम इस टॉपिक को हमने रखा है क्योंकि मिथुन राशि तीन तरह के होते हैं और ये तीन नक्षत्रों में बटे हुए हैं। पहला नक्षत्र है मृगशिरा, दूसरा है आर्द्रा और तीसरा है पुनर्वसु। तीनों नक्षत्रों के मिथुन राशि के लोगों की प्रवृत्ति, इनका स्वभाव, इनका व्यवहार, इनका भाग्य सब कुछ अलग-अलग होता है। कहने को भले ही मिथुन राशि वाले आपको लोग कहें, लेकिन आप एक ही तरह के नहीं होते, बल्कि तीन तरह के होते हैं। तीन तरह की संभावनाएं होती हैं मिथुन वालों के जीवन में। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं जिनका नक्षत्र है मृगशिरा और जिनकी राशि है मिथुन। यानी आपका नक्षत्र मृगशिरा है और आपकी राशि मिथुन है, तो आप ये जान लें कि आपके जो नक्षत्र है मृगशिरा, इनका स्वामी है मंगल और मृगशिरा नक्षत्र के चार हिस्से हैं। दो हिस्से वृषभ राशि में हैं और दो हिस्से मिथुन राशि में हैं। मृगशिरा नक्षत्र में मिथुन राशि थोड़ी कमजोर हो जाती है, क्योंकि मंगल के नक्षत्र में जो बुध की राशि है मिथुन राशि कमजोर तो होगी ही। अब ऐसे लोगों के जीवन में आम तौर पर सुख और संपत्ति दोनों तो रहती है, लेकिन कभी-कभी स्किन की प्रॉब्लम होने की संभावना दिखाई देती है।
इसके अलावा मृगशिरा नक्षत्र और मिथुन राशि के लोग ज़्यादातर अपने फायदे की बात बहुत सोचते हैं और दूसरों को नुकसान पहुंचाने से बाज नहीं आते। अगर आपका नक्षत्र मृगशिरा है, आपकी राशि मिथुन है, तो आप अपने घर में खैर का पौधा लगाइए और देखभाल कीजिए। आपको खैर का पौधा नर्सरी में मिल जाएगा। जैसे जैसे पौधा बड़ा होगा वैसे वैसे आपके जीवन की तमाम मुश्किलें समाप्त हो जाएंगी। अब बात करते हैं आर्द्रा नक्षत्र की। यानी अगर आपकी राशि तो मिथुन है लेकिन नक्षत्र आर्द्रा है, तो इस नक्षत्र का आपके जीवन पर, आप मिथुन वालों पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। आर्द्रा नक्षत्र का जो स्वामी है वो राहु देव हैं, इसलिए अगर आपकी राशि मिथुन के साथ नक्षत्र आर्द्रा है तो जीवन में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव तो होते रहते हैं, लेकिन ये भी निश्चित है कि तमाम चीज़ें मेहनत के साथ साथ आपको सफलता भी दिलाती है। आर्द्रा नक्षत्र वाले मिथुन राशि के लोग राजनीति में और शेयर मार्केट में बहुत सफलता प्राप्त करते हैं, बहुत तरक्की करते हैं, क्योंकि इनका बुद्धि बहुत यहाँ काम करता है। आपकी मुश्किलें सिर्फ इतनी है कि कभी-कभी गलत निर्णय लेकर किसी बड़े मुश्किल में फंस जाते हैं। इसका आपको ध्यान हमेशा ही रखना चाहिए। अगर आपका नक्षत्र आर्द्रा है, आपकी राशि मिथुन है, तो आपको पाकड़ का पेड़, याद रखिए, पाकड़ का पेड़ लगाना चाहिए, या फिर कहीं आसपास है, रोड के साइड में आप लगा सकते हैं। वैसे क्या किसी पार्क में लगाइए। नियमित रूप से जल डालें। जैसे जैसे ये पौधा बड़ा होगा, डेवलप होगा, वैसे वैसे आपकी लाइफ की मुश्किलें कम होती जाएंगी। और नियमित रूप से सुबह सुबह नमः शिवाय का जप करें, जीवन की मुश्किलें हल हो जाएगी। अब हम बात करेंगे सबसे अंतिम नक्षत्र जो मिथुन राशि के अंतर्गत आता है, उसे कहते हैं पुनर्वसु। यानी कि अगर आपकी राशि मिथुन है और नक्षत्र है पुनर्वसु, तो इसका मत प्रभाव आपके जीवन पर क्या होगा। पुनर्वसु नक्षत्र का जो स्वामी है वो हैं देवगुरु बृहस्पति, और इस नक्षत्र के चार चरण होते हैं। वैसे तो हर नक्षत्र का चार चरण होता है और तीन चरण मिथुन राशि में आते हैं और अंतिम चरण कर्क राशि में आते हैं। तो पहले तीन चरण जो मिथुन राशि में आते हैं, इस नक्षत्र वाले मिथुन राशि के जो लोग होते हैं ना, बहुत बुद्धिमान होते हैं। ये बहुत अच्छा बोलते भी हैं और हाजिर जवाब होते हैं। क्विक, फटाफट से आप किसी भी टॉपिक पर कुछ भी छिड़ा हो, इनके पास उनका जवाब हर समय तैयार होता है, यानी बहुत बुद्धिमान होते हैं।
साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा लिखने पढ़ने के भी शौकीन होते हैं और दिमाग के, ब्रेन के महारथी होते हैं। अद्भुत बोलते हैं, अद्भुत लिखते हैं, बहुत बुद्धिमान होते हैं। इन लोगों को अपने घर के बाहर बांस का पौधा लगाना चाहिए और बांस का पौधा लगाइए, कहीं भी साइड में आप पार्क वगैरह में भी लगा सकते हैं या खुला जगह में, और नियमित रूप से जल दीजिए। जैसे जैसे बांस का पौधा उन्नति करेगा, बढ़ेगा, फलेगा, फूलेगा, जीवन में सफलता मिलने की संभावना भी उतनी ही बढ़ जाएगी। तो आज हमने आपके साथ शेयर किया मिथुन राशि वालों के नक्षत्र के बारे में कि आपका नक्षत्र अगर पुनर्वसु है, आर्द्रा है, मृगशिरा है, तो आपके जीवन में इसके क्या प्रभाव होते हैं। अगर आप अपने नक्षत्र के बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम इसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये भी आप बताइएगा, हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।